हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? देखिए आज हम आ चुके हैं क्लास 9 NCERT Math का चैप्टर 9 सर्कल एक्सरसाइज 9.2 का क्वेश्चन नंबर 3। वीडियो के फर्स्ट पार्ट में हमने क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व कर लिया था। अभी वीडियो के सेकंड पार्ट में हम क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे होता है। ठीक है ना बच्चों? तो रीड करते हैं पहले। If two equal chords intersect within the circle, prove that the line joining the point of intersection to the center make equal angle with the chord. तो देखिए इसके सोल्यूशन के क्रम में हमने क्या किया, पहले एक यहाँ सर्कल बना दिया है और इस सर्कल में पी क्यू और R S, P Q and R S, ये क्या है, दो कार्ड है जिनकी लेंथ इक्वल है और दोनों एक दूसरे को पॉइंट टी पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। इसका जो ओ सेंटर है, सर्कल का सेंटर ओ है। अब हमने ओ से क्या किया, परपेंडिकुलर लाइन ओ यू और ओ बी इसको ड्रा किया और ओ टी को ज्वाइन कर दिया है। ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे दो ट्रायंगल बन रहा है, एक तो ट्रायंगल आपका बन गया ओ बी टी और दूसरा ट्रायंगल बन गया ओ यू टी। तो इन्हीं दोनों ट्रायंगल में हम ओ बी टी और ओ यू टी में कैलकुलेशन करते देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि O V, O B equal to क्या है, ओ you. Reason आप जानते हैं कि इक्वल कार्ड जो है उसकी जो डिस्टेंस होती है सेंटर से इक्वल होता है। तो equi chords of a circle, equal chords of a circle are equidistant, okay, from centre, ये रीजन है। ठीक है ना। नंबर 2, एंगल ओ वी टी की बात करिए तो ये हो जाएगा एंगल ओ यू टी, आप देख पा रहे हैं परपेंडिकुलर है तो ईच एंगल कितने का हो जाएगा, 90 डिग्री का हो जाएगा बच्चों। डायग्राम देखिए एक बार, ठीक है ना। इसी तरह ओ टी अगर देखेंगे उसमें तो कॉमन साइड है, O T equal to O T common side. इस तरह आप देख पा रहे हैं कि जो ट्रायंगल ओ बी टी है ये कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल ओ यू टी के। रीजन क्या है, R H S congruence rule, R H S congruence रूल। इस रूल के अकॉर्डिंग हमने इसको क्या प्रूव कर दिया, कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया। और कॉन्ग्रुएंट प्रूव होने पे एक चीज़ तो ये आप समझ लीजिए कि जो टी पे एंगल बन रहा है, ठीक है ना, चाहे वो एंगल ओ टी बी हो, therefore angle O T B equal to क्या हो जाएगा, एंगल ओ टी यू की। रीजन आप जानते हैं by C P C T, corresponding part of congruent triangle, और यही प्रूव करना था। Therefore it is prove that, write कर दीजिए, therefore it is proved that the uh, the line joining, lining, line joining the point of, point of intersection to the center, okay, make equal angle, make equal angle with the chord. और इस तरह से बच्चों ये हमारा आंसर यहाँ से प्रूव हो जाता है। तो बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर 3, इसमें करना कुछ नहीं है, जो ये दो ट्रायंगल बन रहे हैं इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करिए तो सीपीसीटी से ऑटोमेटिक ए एंगल इसके इक्वल प्रूव हो जाएगा, ठीक है ना। और यही हमको प्रूव करना था कि ये जो इंटरसेक्शन मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो इक्वल एंगल वो बनाता है, ठीक है ना। तो बच्चों ये देखिए क्वेश्चन नंबर 3, इसको आप सॉल्व करिए और इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 का भी सॉल्यूशन करेंगे। और आप लोग देख रहे हैं कि क्वेश्चनों को सॉल्व करना उतना डिफिकल्ट नहीं है, बार-बार बस प्रैक्टिस की ज़रूरत है। पेपर पेन उठाइए, प्रैक्टिस करिए। और बच्चों अगर आपको मेरा पढ़ाने का ये तरीका पसंद आ रहा है तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लगातार वीडियो को वॉच करना मत भूलिए, ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट हो वो क्लियर होता रहे और आपका क्वेश्चनों पे कमांड इसी तरह प्रॉपर वे में बनता रहे। आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 4 में, तब तक आप इसको पेपर पेन उठाइए, सॉल्व करिए। तो प्यारे बच्चों देखिए question number 4, if a line intersect two concentric circle, concentric circle means होता है circle with the same centre. देखिए यहाँ पे एक स्मॉलर सर्कल है और एक बिगर सर्कल है, दोनों सर्कल का सेंटर सेम है, पॉइंट ओ है, ठीक है ना, with centre O at A B C and D. तो ए बी सी डी पे जो है ये लाइन सेगमेंट को क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है, point A B C D. अब हमको प्रूव करना है कि A B, A B equal to C D के, ठीक है ना बच्चों। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे हो सकता है। तो सोल्यूशन के क्रम में सबसे पहले हमने क्या किया, एक परपेंडिकुलर लाइन लिखिए, solution, let us draw a perpendicular line OM, a perpendicular line OM on line AD, on line AD। तो यहां से एक परपेंडिकुलर लाइन खींच दिया, ठीक है ना। It can be observed that, it can be observed that BC is the chord of the, BC is the chord of the smaller circle, smaller circle, and AD is the chord of the bigger circle, and AD is the chord of the bigger circle. Okay, we know that the perpendicular drawn from, from the drawn from the we know that the perpendicular drawn from the center of circle, center of circle bisect the chord. ये तो हमको थ्योरम से पता है, bisect the chord, यानी जो भी परपेंडिकुलर OM जो होगा, ठीक है ना, ये कॉर्ड को बाइसेक्ट करेगा, BC कॉर्ड को भी बाइसेक्ट करेगा और AD कॉर्ड को भी बाइसेक्ट करेगा। तो इसका मतलब BM equal to MC हो जाएगा, छोटे कॉर्ड को देखा जाएगा स्मॉलर सर्कल में, BM equal to MC, question number 1। Bigger circle में देखेंगे तो AM equal to MD हो जाएगा and AM equal to M D, equation number 2। Okay बच्चों, अब सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, on subtracting equation 2 from 1, on subtracting equation 2 from equation 1 from 2, 1 from 2, तो A M minus B M हो जाएगा ये, A M minus B M equal to क्या आ गया, M D minus M C, M D minus M C. और देखिए ए एम में से बी एम माइनस करेंगे तो ए बी आ जाएगा यहाँ। इसी तरह पूरा एम डी में से एम सी माइनस कर दीजिए तो सी डी आ जाएगा। तो इस तरह से बच्चों ये प्रूव हो गया कि A B equal to C D, यही प्रूव करना था हम लोगों को। देखिए इस तरह से ये पूरा जो क्वेश्चन था इसमें बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन तो था नहीं, केवल थ्योरम के बेस पे आपको मालूम है कि अगर किसी भी कार्ड में परपेंडिकुलर लाइन खींची जाए तो कार्ड को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, तो चाहे स्मॉलर सर्कल हो चाहे बिगर सर्कल हो, दोनों के केस में ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। और इस हिसाब से हमने इक्वेशन 1 और 2 बना के उसके बाद उसके बेस पे ये प्रूव कर दिया A B equal to C D होगा, और यही आपको प्रूव भी करना था। ओके बच्चों, इस तरह से बच्चों देखिए वीडियो का पार्ट 2 यहीं पे हम इसको स्टॉप करेंगे और बाकी के दो क्वेश्चनों के लिए हम जल्द ही लेके आ रहे हैं एक्सरसाइज 9.2 का वीडियो का पार्ट 3। तो तब तक पेपर पेन लीजिए, प्रैक्टिस करते रहिए और इस तरह से आप बहुत आसानी से सारे क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाएंगे। ओके बच्चों।